बत्तीस नंबर डिक्टेशन। श्रीमान, मैं आपको बताऊँगा कि खेती में सुधार के बारे में हमारे कुछ लोगों का क्या विचार है। हमने विभिन्न दृष्टिकोणों से अलग अलग विचार किया है, विशेष रूप से सबसे ऊँची सीमा बांधने तथा सहकार के प्रश्न पर, किंतु हम अनुभव करने लग गए हैं कि दोनों का आपस में गहरा संबंध है। अगर हमारे देश में बड़े बड़े फार्म होते तो यह कल्पना की जा सकती है, भले ही आप हम इससे सहमत न हों, कि क्या क्या कि उनका कार्य संचालन दक्षता से होता और उत्पादन भी बहुत बढ़ सकता और साथ ही साथ आधुनिक तौर तरीकों का विस्तार हो सकता है। भारत की मूल समस्या यह है कि यहाँ जोत की भूमि छोटी है और टुकड़ों में बटी है। साधारण तौर पर मैं कहूँ कि यह एक, दो या तीन एकड़ है। इतनी छोटी जोत की भूमियों से हारे किसान केवल अपना काम भर चला सकते हैं, लेकिन आधुनिक तौर तरीकों को अपनाने में बहुत कम प्रगति करेंगे। अब सबसे ऊँची सीमा बाँध देने से ऐसा भी हो सकता है कि कुछ एक जो बड़े फार्म हैं उनमें काट छाँट हो, जो कि प्रयोजन भी है। अगर आप चाहते हैं कि प्रगति हो और आधुनिक तौर तरीकों का प्रचलन हो, तब तो ये जो अनगिनत छोटे छोटे फार्म हैं, इनको सहकारी ढंग से चलाना है, जिससे कि वे आधुनिक उपायों का लाभ उठा सकें। सहकारी ढंग से कार्य करने से मेरा मतलब है विविध प्रकार से सहयोग देना। हम सोचते हैं कि पहला कदम सहकार होना चाहिए और ऋण के अलावा अन्य कई प्रकार से भी सहायता की जा सकती है, जैसे वस्तुओं को खरीदना और बेचना, बीज, खाद तथा इसी प्रकार की वस्तुओं को दिलाना। दूसरा कदम है धीरे धीरे बीच वाले आदमी को हटा देना। फिर दूसरी स्थिति आती है जिसको मिलजुल कर खेती करना कहते हैं। यद्यपि इसमें भूमि पर अधिकार बना रहता है। इस प्रकार का हमारा दृष्टिकोण है जिससे अधिक से अधिक सीमा की समस्या को सहकारों से अधिक से अधिक जोड़ा जा सके, नहीं तो उत्पादन गिर जाने का भय है। यह एक जटिल समस्या है जिस पर मनन हो रहा है। सहकार से मेरा मतलब एक गाँव के सहकार से है और ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन गाँव का सहकार भी हो सकता है, यदि वे निकट से संबंधित हैं, लेकिन हमारी सरकार उनकी भरपूर सहायता करेगी। लेकिन देश में गरीबी आज भी बढ़ती जा रही है। मैं यह नहीं कहना चाहता हूँ कि हमारे देश में सरकार ने कुछ नहीं किया है।
प्रयोजन प्रयोजन। प्रचलन, पर बना के चलन, प्रचलन। सहकारी, सह एक साथ, सहकारी। सोचते, स बनाए, च बना के घड़ी के विपरीत दिशा में त। घड़ी के विपरीत इधर नहीं, इधर होता है, सोचते। त आंकड़ा घड़ी के विपरीत दिशा में। वस्तुओं, वस्तु, ओ को मानता वस्तुओं, ओ को मानता हमने दिखा दिया। खरीदना और बेचना, एकजुट शब्द फिर आया। खर बना के खरीदना और से काट दीजिए, खरीदना और बेचना। धीरे धीरे, बाहर खराब, देर दूर धीरे चिन्ह है, ऐसे लगा दिए। आदमी, आ द म एक मात्रा। मिलजुल कर, मिल और जुल कर, ऐसे भी लिख सकते हैं। चाहे तो इसको कट करके बना सकते हैं, मिल लिख के जैसे काट दीजिए। भरपूर, भर बना के और पर, भरपूर हो गया। गांव, ग बना के हुआ गांव। चंद्रबिंदी आप आप दिखाना चाहो दिखा दो, नहीं तो गाँव, गाँव लिखे, गाँव नहीं कुछ होता, गांव होता है, तो हमने गांव। उत्पादन, तपादन, गरीबी में देखिए, गर बना के ब में एक मानता गरीबी। मैं यह नहीं कहना चाहता हूँ कि, आप एक साथ भी लिख सकते हैं अलग अलग। मैं उस चिन्ह है, मैं यह ये चिन्ह है, नहीं कहना चाहता हूँ कि, अगर एक साथ इसी को दिखाना है तो देखिए, मैं यह नहीं कहना चाहता कहना चाहता हूँ कि, इस तरह आप दिखा लिखेंगे, ठीक है। तो अलग अलग हम लिखते हैं तो पढ़ने में हमको दिक्कत नहीं होती, इसलिए अलग रहने दीजिए। चलिए, तो इस तरह से हमारा ये बत्तीस नंबर डिक्टेशन का कठिन वर्ड हो गया। अब मैं इसको डिक्टेशन बोलूँगा तो आप लोग लिखेंगे।